Hello and welcome to Let's Crack UPSC CSE. My name is Pratik Nayak, Unacademy का टॉप एजुकेटर, और आपके साथ Let's Crack UPSC CSE India के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म के ऊपर जुड़ा हूँ। और हम लोग डिस्कस कर रहे थे ncert को। आज के क्लास के अंदर ncert के अंदर buddhism का जो आखिर का टॉपिक है और राइज ऑफ पुरानिक हिंदुइज्म, उसके ऊपर चर्चा करने के लिए मिल रहे हैं। तो जैसा कि आप लोग को पता होगा कि हम लोग ने buddhism को पिछले क्लास के अंदर शुरू किया था and we have almost completed the Buddhism, the topic related to Buddhism. हमने पूरी तरह से कॉम्प्रिहेंसिव buddhism को समझा था। इनफैक्ट मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि buddhism किस तरह से प्रोग्रेस करता है एंशिएंट इंडिया के अंदर। खैर, आप सबका स्वागत है, uh, बहुत ही uh, सारी शुभकामनाएं आप लोगों को and thank you very much for your appreciation and the comments जो आप कमेंट बॉक्स के अंदर हमको बताते रहते हो और उससे हमको मोटिवेशन भी मिलता है कि हम आपके लिए best analytical way of teaching लेके आए सर, है ना। क्योंकि देखो टीचिंग का तो बहुत सारे अप्रोच होते हैं, एक होता है फैक्ट बढ़ा दो या फैक्ट लिखवा दो, वेरएस मैं एक ऐसा शिक्षक हूँ, मेरा मानना है कि आप कंसेप्ट्स को देखिए, फैक्ट्स धीरे धीरे ऑटोमेटिकली आपको याद रह जाएगी। खैर जो भी है, चलते हैं आज के क्लास के अंदर, शुरुआत करते हैं buddhism के डिक्लाइन के ऊपर। अब आप याद करिए पिछले क्लास को, है ना। If you are able to recall the previous class, तो मैंने आपको पूरा का पूरा buddhism को पढ़ा दिया है। I have actually taught you Buddhism in a very comprehensive way. और अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको buddhism के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक्स को बहुत ही अच्छी तरह से कवर करवाने की कोशिश की है, राइट। तो हमने buddhism के अंतर्गत बुद्धा के बारे में देखा था, अगर आपको याद होगा तो सर। और हमने आपको बताने की कोशिश की थी कि उनका बर्थ कैसे हुआ सर, है ना। तो उनका बर्थ होता है, we had discussed at a place called as Lumbini, जो 568 बीसी के अंदर होता है, राइट। उसके बाद समय समय आगे गया, ही अटेन निर्वाण, उनको निर्वाण प्राप्ति होती है गया के अंदर, राइट सर, ठीक है ना। And over a period of time उनका मृत्यु भी हो गया सर, है ना। 483 बीसी के आसपास उनका मृत्यु भी हुआ। अब मृत्यु के बाद हमने देखने की कोशिश की कि बुद्धा के जो विचार थे वो आगे चलते हैं और चार परिषद बन जाती है, the four councils will be established. ये चार परिषदों के अंतर्गत हमने ये भी देखने की कोशिश की थी कि पाली लिटरेचर का डेवलपमेंट हुआ, द पाली लिटरेचर डेवलप, और इसी में ही तीन पिटाक उभर के आई, विनय पिटाक, विनय पिटाक के साथ साथ सुत्त पिटाक और अभिधम्म पिटाक। मैंने आपको ये भी बताया। हमने ये बताया कि जब ये काउंसिल्स बन रही थी तब buddhism में बंटवारा होने की शुरुआत हुई, और ये जो बंटवारा था, ये बंटवारे के तहत हमने देखा कल के क्लास के अंदर कि buddhism में तीन बड़े बड़े संप्रदाय बन के आए। कौन सा संप्रदाय बन के आया? पहला संप्रदाय बन के आया जिसका नाम था महायान संप्रदाय, राइट सर। दूसरा बन के आया जिसका नाम था हीनयान संप्रदाय। याद आया कि नहीं आया आपको? So we had discuss the story of Mahayana and Hinayana. और आखिर के अंदर हम देखते हैं कि वज्रयान करके एक और संप्रदाय बन के आता है buddhism के अंदर सर, ठीक है ना। तो टोटल मिला के तीन बड़े बड़े संप्रदायों का निर्माण होना, चार परिषदों के अंतर्गत आगे डेवलप करना, महायान बुद्ध को इनफैक्ट गॉड के रूप में कंसिडर करना शुरू करता है।
और इसी से ही बेसिकली हमको एक और कंसेप्ट मिलता है बोधिसत्व का सर, है ना। तो फिर इसमें फ्यूचर बुद्धा का कंसेप्ट भी आ जाएगा, जिसमें मैत्रेय का कंसेप्ट आता है, मल्टीपल कंसेप्ट वर इन्वॉल्व, है ना। हीनयान जो है वो ओल्ड स्कूल के रूप में है, इसको थेरावादीन भी कहते हैं, हमने आपको पिछले क्लास के अंदर बताया था। और थेरावादीन का इंपॉर्टेंस क्या था कि ये पुराने नियमों को चलेंगे सर, है ना। वज्रयान जो है ये मूलतः से पांचवी शताब्दी के बाद बना और तांत्रिक ट्रेडिशंस के अंतर्गत buddhism का जो डेवलपमेंट हुआ उसको यहाँ पे इंक्लूड करती हुई एक पूरी की पूरी परंपरा जो है ये आपको वज्रयान के अंदर निकलेगी सर, ठीक है ना। तो we had covered up this much points, हमने स्कीज्म को देख लिया, हमने काउंसिल्स को देख लिया सर, है ना। तो we had actually seen how the different different types of development took place, निर्वाण प्राप्ति कैसे हुई उसको मैंने आपको बताया सर, है ना। अब आगे देखते हैं कि buddhism का डिक्लाइन कैसे हुआ, how the buddhism decline, है ना। और डिक्लाइन के पीछे क्या क्या कारण हुआ करते थे वो भी हम लोग आज के क्लास के अंदर देखने की कोशिश करेंगे। आखिर के अंदर हम लोग ये भी देखेंगे कि buddhism की असर क्या रही है सर, है ना। What has been the overall impact of Buddhism in present day, है ना। क्या buddhism के टीचिंग्स आज की तारीख में रेलेवेंट है कि नहीं है, are Buddha's teaching relevant और नॉट, है ना। उन सब पॉइंट्स के ऊपर आज के क्लास के अंदर देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पर शुरू करने से पहले एज ऑलवेज आपको मैं फिर से welcome करना चाहूँगा इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म के ऊपर। यूट्यूब पे तो हम लोग है ही, बट उसके साथ साथ आप हमारे साथ जुड़ सकते हो अनअकैडमी प्लस के ऊपर। हमारा पेड कोर्सेज वहाँ पे चलते हैं and we teach multiple subjects. Okay, हमारे बहुत सारे एजुकेटर्स हैं अनअकैडमी प्लेटफॉर्म के ऊपर पढ़ाने वाले। I teach history, general studies and history, art and culture, history from the optional point of view as well. तो मेरी एक बैच अभी ऑलरेडी history ऑप्शनल की शुरू है, रिकॉर्डेड सेशंस इसमें अवेलेबल रहेंगे और इसके अंदर अगर आप चाहते हो तो लाइव सेशंस भी अटेंड कर सकते हो जब आगे हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे। बाकी मेरी एक बैच चल रही है मॉडर्न history के ऊपर, ग्यारह अगस्त से हमने शुरू किया है, करीबन बारह तेरह सेशंस इसमें हुए हैं। आप इसको भी अटेंड कर सकते हो बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली। इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स के द्वारा लिए गए सेशंस को आप अटेंड कर सकते हो। In fact economy, history, polity, all subjects under one roof अच्छी तरह से हो सकते हैं। ये पेड कोर्सेज के लिए अगर आपको Subscription लेना है तो आप Subscription ले सकते हो और you can attempt for the combat. आप यहाँ पे स्कॉलरशिप जीत सकते हो अनअकैडमी के एक साल के Subscription की। तो फ़ायदा यही है कि एवरी संडे आप एग्जाम की तैयारी करिए, हमारे साथ स्कॉलरशिप एग्जाम में पार्टिसिपेट लीजिए and try to get the subscription on yourself, है ना। अपने हिसाब से ही अनअकैडमी ही आपको दे देगा। खैर, इसके अलावा हम लोग की ऑफर्स बहुत चल रही है अभी। जीएस और ऑप्शनल कॉम्बो का Subscription अगर आप लोगे तो आपको करीबन फिफ्टी थाउजेंड के आसपास कवर हो जाएगा और उसमें भी आपको ये कोड यूज़ करना है PNLIVE, get ten percent off. ये कॉम्बो Subscription का फ़ायदा यही है कि आप यहाँ पे टेस्ट सीरीज भी इंक्लूड करवा पाओगे। तो this will include the prelims, mains and optional test series as well. The test series cost around forty five thousand rupees in the market. आप बाहर जाके देखिए आइए, आपको पता चलेगा कि उसके पैंतालीस हज़ार रुपये अलग से है। खैर, तो बहुत फ़ायदा है, आपको बुक सेट अवेलेबल करवाई जा रही है, आपको लोन की फैसिलिटी है, टेस्ट सीरीज है, अश्योरेंस दिया जा रहा है। इनफैक्ट आइकॉनिक Subscription लोगे तो आपको एक मेंटर्स दिया जाएगा अनअकैडमी की तरफ से।
ये मेंटर आपको डे टू डे तैयारी के अंदर हेल्प करेंगे, कैसे तैयारी करनी है, कैसे नहीं करनी है, फाउंडेशन को कहाँ फोकस करना है। तो everything is available and we have got vast variety of plans है ना, one year, two year, three year subscription plan available है। तो आप कोई भी प्लान ले सकते हो। ऑप्शनल का इंडिविजुअल लेना है तो ऑप्शनल इंडिविजुअल भी लीजिए, बट मैं आपको वही सजेस्ट करूँगा कि ऑप्शनल का इंडिविजुअल मत लीजिए, try to take the subscription जहाँ पे जीएस और ऑप्शनल दोनों कंबाइंड वे के अंदर, क्योंकि अल्टीमेटली वही आपको हेल्पफुल करेगा सर, है ना। दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट हमारे सब्सक्रिप्शन का ये है कि आपको रेज और हैंड फीचर मिलता है, जहाँ you can directly talk to the educator, है ना। जस्ट लाइक आप फ़ोन पे बात करते हो या आपने और भी ऑनलाइन एप्लीकेशंस देखी होगी सर, है ना, जैसे जूम जैसी एप्लीकेशन है सर, तो हमारी खुद की भी एप्लीकेशन है अनअकैडमी के ऊपर, आप डायरेक्टली बात कर सकते हो हमारे साथ, है ना, और डायरेक्ट हम लोग आपके साथ इंटरेक्ट करके आपकी जो क्वेरीज डाउट्स होते हैं वो ले सकते हैं, तो बहुत अच्छा होगा। In fact we have got multiple batches जो 2022 के लिए लेके आ रहे हैं, तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स इसके अंदर कवर हो रहे हैं बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली। एक सितंबर से ही we have already started a new batch, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो at any given point of time. और साथों साथ कुछ नहीं तो यार आप एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो तो टेस्ट सीरीज दीजिए हमारी सर, है ना। तो please try to attempt for the test series, okay. ये टेस्ट सीरीज से आपकी तैयारी भी कॉम्प्रिहेंसिव होगी और इनफैक्ट ये फ्री के अंदर अवेलेबल है, खाली आपको ये कोड को यूज़ करना है PNLIVE को, नथिंग एल्स। हमारे स्पेशल क्लासेस को देखिए, उसमें भी आप uh, हमारे सेशंस को देख सकते हो, है ना। मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल को फॉलो कर दीजिएगा, you will get all the details about what I teach, how I teach, what are my future classes. Future classes क्यों? क्योंकि कुछ कुछ क्लासेस हम लोग फ्री में एप्लीकेशन के ऊपर लेते हैं, जिसे कहते हैं स्पेशल क्लास। ये स्पेशल क्लास के थ्रू आप हम लोग के साथ जुड़ सकते हो लाइव क्लास में, उसमें भी इंटरेक्ट हो सकता है। खैर चलते हैं आज buddhism के ऊपर, और buddhism का सबसे जो लास्ट पॉइंट है उसके ऊपर चले जाएंगे, and then will be trying to understand the decline of Buddhism, है ना। अब देखिए कि भारत में buddhism का डिक्लाइन कैसे होता है, किस तरह से भारत के अंदर buddhism की जो पूरी की पूरी है वो पतन की शुरुआत हुई, उसके ऊपर चले जाते हैं। अब देखिए आप पिछले क्लास को देखोगे तो ऑलमोस्ट हमने buddhism को अच्छी तरह से पढ़ा हुआ है। आज मैं ज़्यादा डिस्कशन करूंगा रिगार्डिंग द डिक्लाइन पार्ट, क्योंकि डिक्लाइन पार्ट ये NCERT के चैप्टर में दिया नहीं है। बट एज ए टीचर मैंने आपको बताया था कि मैं कर्तव्यवादी व्यक्ति हूँ। I am a person who is more of a duty oriented, and my duty says कि uh, किताब में भले ना दिया हो but we should teach the students कि buddhism का डिक्लाइन क्यों हुआ। डिक्लाइन होने का मतलब ये नहीं था कि कंप्लीट एंड हो गया, पर buddhism जिस हिसाब से पॉपुलर होना चाहिए, जिस हिसाब से बुद्धा की टीचिंग्स चलने चाहिए सर, है ना, जिस हिसाब से लोग बुद्धों को भगवान के रूप में मान रहे थे सर, है ना, वो सब चीज़ें धीरे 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 अगर आप देखोगे तो फाइनली एंड हो जाएगी सर, है ना। तो हमने कल के क्लास में स्कीज़म के बारे में पढ़ा था, याद आया सर? इसके पहले मैंने आपको स्तूप आर्किटेक्चर के बारे में पढ़ाया, इसके पहले मैंने आपको पाली लिटरेचर के बारे में बताया, बुद्ध के टीचिंग्स के बारे में बताया, स्टोरी ऑफ गौतम बुद्धा के बारे में बताया। अब प्रश्न यह है कि यहाँ कहीं पर डिक्लाइन का बात नहीं दिया गया है कि buddhism जो एक टाइम के ऊपर इतना पॉपुलर संप्रदाय था वो रातों रात कैसे खत्म हो गया सर, है ना।
तो आज उसी की ही चर्चा करेंगे। Will be discussing on that point only कि what actually happened with Buddhism and the Buddha's teaching, कि it it eventually ended down, है ना, वो खत्म हो जाता है, किस तरह से खत्म होता है सर, ठीक है ना। तो इसके पीछे कौन से कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल थे, क्या क्या कारण रिस्पॉन्सिबल थे, उसके ऊपर हम लोग थोड़ी बहुत चर्चा करते हैं और टाइमलाइन के ऊपर चले जाते हैं। अब देखिए कहानी क्या है सर, ठीक है। buddhism का टोटल डिक्लाइन आप समझने की कोशिश करोगे तो बुद्ध जब तक जिंदा थे तब तक तो कोई दिक्कत नहीं हुई। फिर चार काउंसिल्स होती है, अगर आपको पता होगा 483 बीसी से लेके 78 सीई तक होता है सर, 78 सीई सर, है ना। ये 78 सीई में चौथी काउंसिल हुई और उसके बाद buddhism में बंटवारा हुआ। बंटवारा होने के बाद करीबन 12वीं शताब्दी तक, मैं कहूँगा कि up till twelfth century CE तक हमको पता चलेगा कि buddhism स्टिल सर्वाइव्ड। 12वीं शताब्दी तक हमको बहुत ही क्लियर कट एविडेंसेस मिल रहे हैं कि buddhism अभी भी सर्वाइव कर रहा था। मतलब buddhism को फॉलो करने वाले लोग थे, काफ़ी सारे उसके प्रचारक थे, पर 12वीं शताब्दी तक आते आते buddhism का डिक्लाइन हुआ सर, ठीक है। अब एक एक करके इसके ऊपर चर्चा करूंगा कि why the reasons behind the fall of Buddhism, what was the factors behind the fall of Buddhism, Buddhism पतन हुआ उसके पीछे क्या क्या फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है सर, है ना। तो आप क्या करिएगा, what you can do is कि you can take up a pen and paper. आप पेन और पेपर लीजिए पहली बात तो सर, है ना, क्योंकि आज व्हाइट बोर्ड के ऊपर पढ़ाई होगी और मैं पेन का कलर भी चेंज कर देता हूँ क्योंकि कल या परसों बच्चों ने कहा था कि सर वो लाल कलर की पेन में थोड़ा ग्लेयर इफेक्ट ज़्यादा आता है, वाइट पे लिखते हैं, तो ब्लैक पेन से लिखेंगे सर, है ना। कि what reasons responsible, what reasons are responsible, reasons behind the fall of Buddhism और the decline of Buddhism sir, है ना, कि भाई buddhism के पतन के पीछे के कारण क्या क्या है सर, इसके पीछे कौन से कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है सर, है ना, इसके पीछे कौन से कौन से कारण है, कौन से कौन से परिबल जिम्मेदार है, उसके ऊपर थोड़ी बहुत चर्चा करेंगे। Let us try to understand and see the decline of Buddhism sir, है ना। अब देखिए, बुद्ध ने इनफैक्ट एक चीज बनाई थी और वो थी संघ सर, क्योंकि बुद्धा को भी पता था कि अगर मुझे कोई भी चीज़ बनानी है और मुझे उसका इंस्टीट्यूशन बनाना है, अगर मैं इंस्टीट्यूशन नहीं बनाऊंगा तो मेरी विचारधारा को कोई कैरी नहीं कर पाएगा, राइट सर, है ना। अब प्रॉब्लम ये होता है कि बुद्ध जब तक जिंदा थे तब तक बुद्ध का संघ बहुत बढ़िया चला। Till the time Buddha was alive the Sangha flourished and prospered in a very great way. बहुत बहुत मतलब एक नंबर चल गया सर, है ना। आप सोच सकते हो, वैसे एकदम बहुत बढ़िया तरह से चलता है सर, है ना। प्रश्न ये होगा कि जैसे ही बुद्ध का मृत्यु होगा, the moment Buddha passes away, उसके बाद संघ को लेके चर्चा चली, संघ को लेके प्रश्न होते हैं, संघ को लेके काफी सारी बातें हुई सर, है ना। अब आप याद करिए कि संघ के अंदर नियम लिखे गए थे, याद आया सर? कल का क्लास याद करिए। और ये रूल्स को बेसिकली कोडिफाई किया गया था विनय पिटक के अंदर, याद आया कि नहीं आया?
अगर आपको याद होगा कल का क्लास, तो मैंने आपको बताया था कि विनय पिटक को लेके काफ़ी सारे लोगों ने प्रश्न उठाने शुरू कर दिए थे after the second Buddhist council. If you are able to recall, अगर आपको याद होगा तो सेकेंड काउंसिल के अंदर in fact we see many people started questioning the authority of Vinaya Pitaka कि भाई ये जो नियम लिखे गए हैं ये नियमों की, की प्रासंगिकता क्या है, ये नियम का इंपॉर्टेंस क्या है। तो होता क्या है कि जैसे जैसे buddhism आगे चल रहा है, बुद्धा के मृत्यु के बाद उसमें बुद्ध के संघ को लेके काफ़ी सारी कमजोरी दिख रही है sir. And we can say there is certain weakness, there are certain fault lines within this sangha sir, है ना। अब आपको एक चीज़ मैं बता देता हूँ सर, है ना, कोई भी विचारधारा, कोई भी संस्था, कोई भी प्रकार की राजकीय रूप से पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस अगर आपको बिल्डअप करने हो तो उसमें इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग बहुत ज़रूरी है। बुद्ध को भी पता था कि इंस्टीट्यूशन नहीं बनाऊंगा तो मेरे फॉलोअर्स झगड़ेंगे, अंदर अंदर आइडियोलॉजिकल कन्फ्लिक्ट क्रिएट करेंगे, बहुत सारी और भी चीज़ें क्रिएट हो सकती हैं। सो बुद्धा मेड श्योर कि भाई मुझे इंस्टीट्यूशंस तो बनाने हैं, मुझे लोगों को बांध के रखना है, इसके लिए नियम भी लिखे गए विनय पिटक के अंदर। बट प्रॉब्लम ये हुआ कि नियम बदले गए सर, और नियम बदलते हैं तो जो ओरिजिनल रूल्स बुद्धा ने बनाए थे सर, वो ओरिजिनल रूल्स क्या कहते थे? ओरिजिनल रूल्स लोगों को कोड ऑफ कंडक्ट सिखाते थे। ओरिजिनल रूल्स लोगों को बताते थे कि तुम्हें ऐसा जीवन जीना है जहां पे आप कोई पाप ना करो सर, है ना। इनफैक्ट buddhism में संघ के अंतर्गत एक पंचशील का सिद्धांत आता है। जैसे आप इनफैक्ट है ना फॉरेन पॉलिसी के अंदर पढ़ते हो ना पंचशील, वैसी ही पंचशील का सिद्धांत आपको buddhism के अंदर भी दिखेगा, है ना। आप मेरे प्लस कोर्सेज के ऊपर आएगा, आई बी डिस्कसिंग कि ये पंचशील का सिद्धांत किन किन चीज़ों के ऊपर बात करता है सर, और क्या ये पंचशील फॉरेन पॉलिसी के साथ जुड़ा हुआ है कि नहीं है। खैर फॉरेन पॉलिसी के साथ तो सीधा जुड़ा हुआ नहीं है, बट पंचशील का अपना खुद का इंपॉर्टेंस आपको दिखेगा। You will find the importance of Panchsheel, जो बुद्धा के टीचिंग्स के अंदर बहुत कोर था। ये कोड ऑफ कंडक्ट था और ये नियमों को लोगों को चलना था सर। प्रॉब्लम ये हो रहा था कि सेकेंड काउंसिल के बाद काफ़ी सारे रूल्स बदले गए सर, और रूल्स बदलते हैं तो लोगों की वे ऑफ लाइफ में भी बदलाव आ गया सर। और जब बदलाव आता है तो ओरिजिनल टीचिंग से लोग भटक जाते हैं। अब बुद्ध ने उस समय के दौरान काफ़ी सारी चर्चाएं की थी। इन चर्चाओं में लोगों को कहा था कि नियम कभी बदलना ना, कभी मत बदलना। The moment you will change, आप अपना रास्ता बदल दोगे, you will change your path, और आप रास्ता बदल दोगे तो eventually this will lead to more and more of corruption, this will lead to more and more of debauchery of life sir, है ना। समझे कि नहीं समझे? तो होता क्या है कि संघ के अंदर करप्शन हो गया। अब देखो करप्शन का मतलब ये नहीं है कि लोग पैसा लेना शुरू कर देते हैं, आज का मॉडर्न डे करप्शन मत बनना, पर हम लोग कह सकते हैं कि एक मॉरल क्राइसिस क्रिएट हो रहा है संघ के अंदर।
जो नैतिकता का पाठ बुद्ध अपने शिष्यों को पढ़ाना चाहते थे वो नैतिकता का पाठ मॉरल क्राइसिस के रूप में टूट गया after the death of Buddha sir. समझे कि नहीं समझे? अब बुद्ध ने कहा था कि बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संगम शरणम गच्छामि। संघ के अंदर सब लोग अपना सर मुंडा के ही आएंगे, सबसे पहले आएंगे। वैसे एक्चुअली buddhism की सबसे फर्स्ट पार्ट ही ये था, अगर आपको पता होगा तो। The moment you will join Buddha और बुद्धिस्ट संघ, आपको सबसे पहले सर उतार देना था, बाल उतार देना होते थे, क्योंकि इससे आपका जो ओवर कॉन्फिडेंस है ना, क्या करूं मैं इतना सुंदर हूं, मैं क्या करूं, मैं क्या करूं सर, होता है ना काफ़ी लोगों को। ये गाना भी बजते हैं ना कि क्या करूं मैं उतनी सुंदर हूं तो मैं क्या करूं सर, है ना। बुद्ध कहते हैं कि ये सब उतार के आओ पहले, है ना, आपकी सुंदरता यहाँ संघ के अंदर नहीं चलेगी। आप एक सिंपल वे ऑफ लाइफ जियोगे, लोगों को एक दिशा दिखाने का काम करोगे। और जब संघ के अंदर ही लोग अय्याशी कर रहे होंगे या काइंड ऑफ आप देखोगे मटेरियलिस्टिक वेल्थ के तरफ चले गए होंगे, तो they won't be able to achieve salvation और निर्वाण जो बुद्ध ने कल्पना की थी सर। Getting my point? इसके लिए बुद्ध बहुत क्लियर कट बताते हैं और बुद्ध यही बताने की कोशिश कर रहे हैं लोगों को कि भाई आप यहाँ पे फोकस करिए, और फोकस क्या है आपका, एक अच्छी मॉरल लाइफ जीने के लिए सर, है ना, नैतिकता वाला जीवन, और एक एग्जाम्पल सेटअप करिए सर। प्रॉब्लम ये हो रहा है कि बुद्ध ने नियम बदले थे संघ के अंदर और नियम बनाए थे संघ के अंदर। उन्होंने कहा था कि स्त्रियों को जोड़ना है, if you want to allow the women to join the Sangha, they need to take the permission of their father, they need to take the permission of their husbands, they need to take the permissions of their family members, है ना। उसी तौर के ऊपर any person who is accused of crime should not be join Sangha. अगर कोई भी व्यक्ति जिसने चोरी चपाटी की है, क्राइम किया है कोई भी प्रकार का, उसको संघ में एंट्री मत देना, क्योंकि Buddha knew this point. Buddha को उस टाइम पे पता था कि संघ में अगर गलत प्रकार के लोग आ जाएंगे तो संघ की नैया डूब जाएगी सर, है ना, समझे कि नहीं समझे। तो होता क्या है कि इसके नियम बदल दिए जाते हैं, ऐसे ऐसे लोग संघ के अंदर जुड़ गए जो बहुत ही अनवर्दी पीपल हुआ करते थे सर। समझ में आ रहा है? अनवर्दी का मतलब क्या है कि they were not not I would say worthy to run the Sangha. ये उतने लायक ही नहीं थे कि ये संघ को चला पाए, ये उतने लायक ही नहीं थे जो पूरी तरह से इनफैक्ट है ना बौद्ध दर्शन को और बौद्ध के विचारों की लेगेसी चला पाए सर। गेटिंग my point, है ना। तो कहानी ये चलती है मेरे दोस्तों कि इस पीरियड के समय पे जब हम लोग buddhism को देखते हैं तो buddhism में संघ को लेके बहुत प्रश्न हो गया सर। और संघ जब टूटता है तो ऑटोमेटिकली नियम बदलेंगे, नियम बदलेंगे तो we will find new customs and new practices will emerge. समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है आपको?
नई नई परंपराओं बनने की शुरुआत आ गई, नए नए रिचुअल्स बनने की शुरुआत हो गई सर, नए नए कस्टम्स, है ना, रीत रिवाज बनने की शुरुआत हो गई। जो चीज़ का बुद्ध ने खंडन किया था वही चीज़ अब यहाँ पे धीरे धीरे बुद्धा के संघ के अंदर जुड़ने की शुरुआत हो रही है। और ये शुरू कब हुआ था? सेकेंड काउंसिल के बाद। सेकेंड काउंसिल, उसके बाद फोर्थ काउंसिल तक आते आते आप समझने की कोशिश करोगे तो buddhism के अंतर्गत क्या हो गया था, हमको पता चलता है the schism took place, the great schism took place. क्या हुआ? The great schism took place. अब what do mean by the term great schism? मतलब क्या है भाई साहब इसका? ग्रेट स्कीज्म का मतलब यह है कि buddhism के अंतर्गत दो बड़े बड़े संप्रदाय बन के आए। हमने आपको बताया था महायान और हीनयान संप्रदाय का विकास होना। महायान और हीनयान संप्रदाय के कारण क्या होता है सर? वी फाइंड कि this will lead to more and more of followers diversifying their base. समझे कि नहीं समझे? तो जब buddhism के अंदर स्कीज्म हुआ सर, स्कीज्म का मतलब क्या होता है? डिवीजन ऑफ संघ होता है। क्या हुआ सर, है ना? दूसरा कारण याद रखेगा, डिवीजन ऑफ संघ हुआ तो this lead to a decline of Buddhism. अब ये डिवीजन ऑफ संघ होने से फर्क क्या पड़ेगा सर, है ना? क्योंकि ये स्कीज्म के कारण हमने देखा कि दो बड़े बड़े संप्रदाय उभर के आए। एक कौन सा आया था? महायान संप्रदाय हमने पढ़ा, और दूसरा कौन सा आया over a period of time? Hinayana संप्रदाय हमने पढ़ा कि नहीं पढ़ा सर? अब ये जो महायान और हीनयान दोनों के दोनों प्रोमिनेंट संप्रदाय डेवलप हुए, जो विकास उसका हो रहा है, उसके यहाँ पे आगे जब एडवांसमेंट हो रहा है तो इसका परिणाम क्या हो रहा है आप समझने की कोशिश करिए। यहाँ जो फॉलोअर्स थे, ये फॉलोअर्स आधे इधर की साइड जाएंगे सर, आधे इधर की साइड जाएंगे, आधे उधर की साइड जाएंगे, जाएंगे कि नहीं जाएंगे सर, है ना? तो you will find some people will be going the Mahayana, some people will be going the Hinayana sir, getting my point और नॉट? तो इससे आपका सामाजिक आधार जो है, सोशल बेस जो है, वो क्या बढ़ेगा कि कम होगा सर, है ना? तो we find the social base will going down. जो बुद्ध के समय पे यूनिफाइड संघ था, एक लाख लोग संघ के अंदर थे, सादी भाषा में आप समझने की कोशिश करिए, एक लाख लोग पहले संघ में हुआ करते थे। अब परिस्थिति ऐसी आई कि एक लाख की जगह instead of one lakh we can say hypothetically say for example fifty thousand people और seventy thousand people started joining Mahayana, thirty thousand people started joining Hinayana, तो क्या होगा सर? आधे इधर चले गए, आधे इधर गए। आपकी स्ट्रेंथ कहाँ पे है सर? आप समझने की कोशिश करिए कि आपकी स्ट्रेंथ आपकी यूनिटी के अंदर है। हम लोग कभी-कभी शब्द यूज करते हैं कि हमारी संगठन में ही हमारी शक्ति है, our strength lies in our unity, right और रॉन्ग दोस्तों, है ना? आप ही मुझे बताइए कि भाई हमारी जो शक्ति जो है वो हमारे संगठन के अंदर है। Our strength lies in our unity. हमारी स्ट्रेंथ ही नहीं है, यहाँ पे सब कुछ खत्म हो गया तो होगा क्या sir? You try to see, आप इसको देखने की कोशिश करिए, आप इसको समझने की कोशिश करिए सर। संघ कमज़ोर हो रहा है, buddhism में बंटवारा हुआ। अब बंटवारे में भी आप देखिए महायान वाले बुद्ध को क्या मानते हैं? गॉड मानते हैं। कल के क्लास के अंदर बताया था सर, महायान वाले बुद्ध को गॉड मानते हैं। वो कहते हैं कि भाई बुद्ध हमारे लिए भगवान है सर, और बुद्ध भगवान है तो इवेंचुअली हम लोग बोधिसत्व को भी मानेंगे। ये बोधिसत्व मूलतः से आप देखोगे तो कंपैशनेट लोग थे जो अपना निर्वाण टाल के लोगों की सेवा कर रहे थे। कुछ कुछ अभी भविष्य में आने के लिए भी बाकी है। मैत्रेय उनमें से एक बोधिसत्व था। मैत्रेय के ऊपर ऑलरेडी क्वेश्चन आया हुआ है, मैं आपको कल इसके प्रीवियस के क्वेश्चंस कराऊंगा। अब होता क्या है, महायान वाले बुद्ध को गॉड के रूप में मानते हैं। अब गॉड के रूप में मानना शुरू करेंगे तो क्या होगा? What it will lead to sir? It will lead to image worship. Buddha ने क्या भगवान के बारे में अपने टीचिंग्स के अंदर बताया था सर? आप याद करिए कि बुद्ध ने कभी भी अपने टीचिंग्स में भगवान के बारे में बताया था। अगर आप बुद्धा के ओरिजिनल टीचिंग्स को देखोगे, बुद्धास टीचिंग्स, तो बुद्धास टीचिंग्स के अंतर्गत जब किसी ने बुद्ध को बताया कि सर गॉड एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है, तो बुद्ध ने इसका जवाब हाँ में भी नहीं दिया और ना में भी नहीं दिया, क्योंकि बुद्ध प्रैक्टिकल चीज़ों को ज़्यादा समझाना चाहते थे। बुद्ध चाहते थे कि वे ऑफ लाइफ को प्रैक्टिकल रखने की कोशिश करिए। इसके लिए buddhism को हम लोग एग्नोस्टिक कहते हैं sir. We consider Buddhism as agnostic. Agnostic का मतलब ये होता है कि जो एक्सेप्ट भी नहीं करता है, डिनाई भी नहीं करता है। इसके लिए बुद्ध ने भगवान के बारे में ना सही जवाब दिया ना गलत जवाब दिया। अब उनके मृत्यु के 600 साल के बाद एक ऐसा संप्रदाय निकल के आ रहा है उन्हीं के ही संघ में से, जो कह रहा है बुद्ध भगवान है, बुद्ध भगवान है, बुद्ध की मूर्तियां बनती है, बुद्ध को लेके अलग-अलग प्रकार के रिचुअल्स होने शुरू हो गए, बुद्ध को लेके अलग-अलग प्रकार के रिचुअल्स होने शुरू हो गए। So what do we see over here? हमको क्या देखने को मिला सर? बुद्ध की मूर्तियां बन रही है, इमेज वर्शिप हो रहे हैं, रिचुअल्स होने की शुरुआत हो गई, मतलब कर्मकांड एक विशेष प्रकार की होने की शुरुआत हो रही है। और इसके अंदर आप देखने की कोशिश करोगे तो कॉम्प्लेक्सिटी आ गई। ये कॉम्प्लेक्सिटी के कारण काफी लोग महायान संप्रदाय और महायान में से over a period of time आप देखने की कोशिश करोगे, जब तीसरा एक संप्रदाय इनका निकल के आया, वज्रयान संप्रदाय, जिसमें तंत्र मंत्र विद्या की बात की है, उससे काफी लोग नाराज हो गए। मतलब नाराज होने का मतलब यह है कि उसके सामने एक इनफैक्ट है ना बहुत सारे ऑप्शंस निकल के आ गए। अब ओरिजिनल बुद्धा के टीचिंग्स में कहीं ना तंत्र मंत्र की बात है, ओरिजिनल बुद्धा के टीचिंग्स में ना ही कोई संप्रदायों की बात है। बुद्धा के ओरिजिनल टीचिंग्स की जब हम लोग बात करेंगे तो हमको क्या चीज़ें देखने को मिल रही है? हमको पता चल रहा है कि बुद्धा ने इन सब चीज़ों से हटके लोगों को एक रास्ता दिखाने की कोशिश की।
But here in this case we are seeing कि एक जो पूरे के पूरे संप्रदाय बन रहे हैं, ये संप्रदायों ने बुद्ध के ओरिजिनल टीचिंग से डिविएट हो गए सर, है ना। तो हम क्या कहेंगे कि the different sect that emerged after the death of Buddha, they deviated, they deviated their path, ये अपना रास्ता भूल गए। And because they deviated their path, ये अपना रास्ता जब भूल जाते हैं तो this created an impact where people will be not, uh, liking Buddhism, कि यार ये तो बुद्ध के ओरिजिनल टीचिंग्स को फॉलो ही नहीं कर रहे, ये तो कुछ अलग ही दिशा दिखा रहे हैं, ये तो अलग ही रास्ते में जा रहे हैं सर, है ना। गेटिंग माय पॉइंट। तो होता क्या है कि इन सब बेसिस के ऊपर से बहुत सारी चीज़ें यहाँ से निकलने को आ रही है sir, there are multiple points that are coming up, और इसके कारण buddhism के अंदर बहुत सारे इंटरनल हम लोग कह सकते हैं कि वीकनेसेस देख रहे हैं। We are find multiple internal weaknesses coming up. ये वीकनेसेस के अंदर में आप देखिएगा स्किविज्म एंड बुद्धास टीचिंग का एक बहुत बड़ा आपको यहाँ पे फैक्टर दिखेगा सर, है ना। इसी के अंदर हम लोग को देखने को मिलता है कि लैंग्वेज इन्होंने बदल दी सर, है ना। अब बुद्ध ओरिजिनली पाली लैंग्वेज में टीच किया करते थे सर, है ना। बुद्धा ने ओरिजिनल टीचिंग्स किसने दी थी? पाली लैंग्वेज के अंदर, और Pali literature was the main literature of Buddhism sir. अब जब महायान वाले निकल के आए सर, है ना, when the Mahayana started preaching, when the Vajrayana started preaching, इन दोनों संप्रदायों ने इनफैक्ट संस्कृत लैंग्वेज का उपयोग किया। अब उस टाइम पे आप देखोगे कि संस्कृत लैंग्वेज से ज़्यादा कॉमन मैन की जो लैंग्वेज थी वो पाली और प्राकृत हुआ करती थी। So the language that was being spoken by the common man at that time was more of Pali and Prakrit rather than the Sanskrit. अब होता क्या है कि ये लोग ने भाषा भी बदल दी, जो नए नए संप्रदाय आ रहे हैं सर, है ना, all this new sect that were coming up, they started actually changing the language as well. तो ओरिजिनल जो लैंग्वेज थी जहाँ पे बुद्ध पढ़ाया करते थे, ओरिजिनल भाषा जिसके आधार के ऊपर बुद्ध ने अपना जीवन इनफैक्ट है ना बिताया था, वो भी बदल रहा है sir. Getting my point और नॉट, है ना। तो होता क्या है, आप समझने की कोशिश करिए, हमको पता चल रहा है कि buddhism ने अपना ओरिजिनल एसेंस है वो घुमा दिया था सर, समझे कि नहीं समझे। ओरिजिनल एसेंस घुमाने का मतलब यह है कि संघ के अंदर बदलाव आना, बंटवारा होना, बुद्ध को भगवान मानना, बुद्ध की मूर्ति पूजा होना, बुद्ध को लेके इमेज वर्शिप होना, रिचुअल्स कॉम्प्लेक्सिटी की शुरुआत होना, everything was going in this period sir, समझे कि नहीं समझे। And this created the basis, एक ऐसा आधार बनता है जहां पे हमको पता चल रहा है कि buddhism के अंदर बहुत सारे बंटवारे हुए, इंटरप्रिटेशन हुआ, इश्यू क्रिएट हुआ और buddhism डिक्लाइन में जा रहा है सर। ये डिक्लाइन में जाते जाते we come to know about one more point, और इसके अंदर हम लोग ये कह सकते हैं कि इस पीरियड के समय पे जब buddhism आगे चल रहा था, and by the fifth and sixth century onwards, by the fifth and sixth century CE onwards, We see there is revival of Puranic Hinduism sir, revival of Hinduism taking place है ना। अब रिवाइवल ऑफ हिंदुइज्म का मतलब क्या है सर? हिंदुइज्म का मतलब इसके अंदर हम लोग लिखेंगे वैदिक रिलीजन या वैदिक ट्रेडिशंस जो था वो सबसे मजबूत हो रहा है फिर से। हमको पता चल रहा है कि भारत के अंदर गुप्ता डायनेस्टी करके एक डायनेस्टी पावर के ऊपर आई है, 320 सीई के आसपास पावर के ऊपर आए ये लोग, और इनके समय पे हमको पता ये भी चल रहा है कि पुराणिक हिंदुइज्म का डेवलपमेंट होना शुरू हुआ। पुराणिक हिंदुइज्म का मतलब ये है कि वेदों के अंदर जब साहित्य बना तो उसमें पुराण का लिटरेचर बनता है सर, और पुराण के लिटरेचर के अंतर्गत जो मूलतः से वेदों की भाषा थी उसको कहानियों में कैद करते हुए हर एक भगवान के आधारित आपके कुरान पुराण बनने की शुरुआत हुई सर, है ना। इसमें विष्णु पुराण आएगा, गरुड़ पुराण आएगा, शिव पुराण आएगा सर, है ना, मल्टीपल पुराण, भागवत पुराण आएगा सर, ठीक है। ये पुराण के आधारित एक नए ट्रेडिशंस डेवलप हो रहे हैं और कॉमन मैन भक्ति परंपरा की तरफ चल रहा है सर, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो क्या हो रहा है कि बहुत सारे ट्रेडिशंस डेवलप हो रहे हैं और ये ट्रेडिशंस के तहत buddhism को इसके अंदर समाने की कोशिश की जा रही है। We see that there were multiple sects that were coming up, बहुत सारे संप्रदाय बन के आए, वैष्णविज्म के संप्रदाय बन के आए, शैविज्म के संप्रदाय बन के आए। हमको पता चल रहा है उस टाइम पे शक्ति माता जी की आराधना की जा रही थी। देर वर मल्टीपल कम्युनिटीज जो मूलतः से आप देखोगे शक्ति पूजा करती थी, शक्ति की आराधना करने वाले लोग थे सर, है ना। तो ये वो ऐसे समुदाय के लोग थे, ये वो ऐसे संप्रदाय के लोग थे हम लोग कह सकते हैं जिनके बेसिस के ऊपर काफ़ी सारी चीज़ें डेवलप हो रही है सर इसी पीरियड में sir. And this is how we find कि Buddha was actually considered as a reincarnation. आप देखने की कोशिश करोगे क्या बोला गया, Buddha is a considered as a incarnation of Vishnu. आप देखिए इनकारनेशन ऑफ विष्णु, और विष्णु जी के नौवें अवतार के रूप में बोल दिया गया कि ये और कोई नहीं, ये नौवें अवतार है विष्णु के सर, है ना। तो जहां बुद्ध इनफैक्ट एक दूसरे भगवान के रूप में महायान वाले पूज रहे थे, वज्रयान वाले उनको कुछ अलग तंत्र मंत्र की तरफ, शक्ति की तरफ लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं, उसके सामने जब हम लोग बुद्ध को देखते हैं, when we see the story of Buddha, Buddha को यहाँ पे क्या बोला जा रहा है सर, है ना, बुद्ध को बोला जा रहा है कि ये तो विष्णु के ही अवतार है sir, getting my point. And because ये विष्णु के अवतार है तो हम लोग ये कह सकते हैं कि बुद्ध ने अपने जो टीचिंग्स थे, अपने जो विचार थे, ये अपने विचारों को एक नई दिशा देने की कोशिश की थी, पर उसको हिंदुइज्म जो है वो पूरी तरह से अपने फेवर में लाने की कोशिश कर रहा है सर, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो what do we see over here, Hinduism is trying to bring Buddhism in its favour. वो अपने तरफ लेने की कोशिश कर रहा है, अपने तरफ खींचने की कोशिश कर रहा है सर, है ना। बुद्ध को इनकारनेशन ऑफ विष्णु नाइन्थ अवतार के रूप में कंसिडर करवा दिया गया कि भाई ये और कोई नहीं है, ये विष्णु जी के ही नौवें अवतार है सर, है ना। अब इसके कारण क्या हो रहा है कि buddhism के अंदर ऑलरेडी बहुत सारी वो है ना कि कंफ्यूजन हो रही थी, उनके सपोर्टर्स को काफ़ी सारी चीज़ें लग रही थी कि क्या चल रहा है सर, गेटिंग पॉइंट है ना। तो दिस क्रिएटेड द बेसिस, एक ऐसा बेस हुआ जहां पे हमको क्लियर कट चीज़ें दिख रही है, जहां पे हमको क्लियर कट चीज़ें दिख रही है और हम लोग को ये समझ में भी आ रहा है कि ये जो बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस डेवलप हो रहे हैं, all this Buddhist traditions that are actually getting develop, उसको चैलेंज हो रहा है सर, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो वी फाइंड कि buddhism को बहुत सारा चैलेंज फेस करना पड़ा, उसको चैलेंज फेस करना पड़ा। किससे चैलेंज फेस करना पड़ा? जो रिवाइवल ऑफ हिंदुइज्म चल रहा था इसके द्वारा, ठीक है। तो एक ये फैक्टर भी आपको इसके अंदर से मिलेगा buddhism के डिक्लाइन के पीछे। इसी के अंदर अगर आप कंटिन्यूएशन के रूप में देखने की कोशिश करोगे तो buddhism को सर्वाइव किया है, उसके पीछे का कारण है buddhism को पॉलिटिकल पैट्रोनेज बहुत मिलता है सर। पॉलिटिकल पैट्रोनेज का मतलब क्या है कि अगर आप Ancient History देखोगे तो आपको बहुत सारे राजा दिखेंगे जो buddhism को पैट्रोनेज दे रहे हैं। मतलब जैसे अशोक जैसा राजा दिख जाएगा सर, है ना। जैसे आप देखने की कोशिश करोगे तो आपको कनिष्क जैसा राजा दिखेगा। कनिष्क के बारे में मैंने आपको बताया था पिछले क्लास के अंदर। या आप समझने की कोशिश करिए कि इसके बाद ही हमको बेसिकली हर्षवर्धन जैसा राजा दिखेगा सर, है ना। बट क्या होता है, बाय सेवेंथ सेंचुरी, सातवीं शताब्दी तक आते आते अब पॉलिटिकली जो उसको पेट्रोनेज मिलना चाहिए, जो उसको ग्रांट्स मिलनी चाहिए, जिस तरह से बौद्ध साधु संतों को आदर सम्मान सोसाइटी के अंदर रिवॉर्ड के रूप में मिलना चाहिए, अब वो धीरे धीरे कम हो रहा था। क्यों? क्योंकि अब राजा जो थे वो बेसिकली आराधना कर रहे थे भगवान की सर, है ना। अब राजा जो लोग हैं मूलतः से आप देखोगे तो वो buddhism की जगह हिंदुइज्म को ज़्यादा प्राधान्य दे रहे थे पॉलिटिकल पैट्रोनेज में। अब इन सब कंडीशंस के समय पे वी फाइंड भारत में फॉरेन इन्वेजन्स हुए। अब ये जो फॉरेन इन्वेजन्स हो रहे हैं, इसमें प्रॉब्लम ये हो रहा है कि ये फॉरेन इन्वेजन्स में दो विदेशी आक्रमण हमको देखने को मिलेंगे। फर्स्ट दिखेगा गुप्ता पीरियड के कंटेम्प्रेरी और गुप्ता के डिक्लाइन में, वो था द हुण इन्वेजन सर, है ना। फॉरेन इन्वेजन्स में आपको क्या दिखेगा, आपको दो बड़े बड़े आक्रमण दिखेंगे भारत के ऊपर होने वाले। पहला दिखेगा द हुण इन्वेजन। कौन सा दिखेगा? हुण इन्वेजन। ये है ना सेंट्रल एशिया से आने वाली एक ट्राइब है, नोमेडिक ट्राइब थी सर। और ये हुण लोग आके इनफैक्ट काफ़ी सारे नॉर्थ वेस्ट एरिया को डिस्ट्रॉय करते हैं सर, है ना, समझे कि नहीं समझे। So we find the Hun invasion will take place. अब ये जितने भी हुणास थे सर या हुण लोग थे, इन्होंने buddhism के काफ़ी सारे सेंटर्स को डिस्ट्रॉय कर दिया जो नॉर्थ वेस्ट के अंदर हुआ करते थे सर। अब नॉर्थ वेस्ट में देखोगे तो Takshashila was very big centre once upon a time in antiquity that used to exist. Takshashila टूट जाता है over a period of time. उसके बाद देखोगे तो नालंदा को भी थोड़ा बहुत डैमेज पहुंचाया था, पर नालंदा फिर से रिबिल्ड कर दिया क्योंकि हर्षवर्धन ने उसको बनाया सर, है ना। But over a period of time हुण के बाद आपको एक और दिखेगा टर्किश इन्वेजन। अब टर्किश इन्वेजन में कौन दिखता है sir? What do we see? We find Mohammad Ghori, और घोरी के द्वारा एक अपना सेनापति भेजा जाता है जिसका नाम था बख्तियार खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी मत समझिएगा सर, है ना, his name is Bakhtiyar Khilji, याद रखिएगा सर। बख्तियार खिलजी का इंपॉर्टेंस ये है कि ये जनाब ने आके इनफैक्ट जो नॉर्थ वेस्ट इंडिया के अंदर, खाली नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर यहाँ पे जो buddhism की बची खुची इनफैक्ट जो सेंटर्स थी वो सब तोड़ दिया। At that time Buddhism was flourishing in the eastern part of the country, precisely in the twelfth century. ग्यारह सौ चौरानवे के बाद का पीरियड हमको मिलेगा। इस पीरियड में इसने नॉर्थ ईस्ट वाला जो रीजन है, खास करके आज का बिहार और बंगाल वाला रीजन, वहाँ पे बुद्धिस्ट सेंटर्स को तोड़ा। जैसे आप देखोगे कि नालंदा को तोड़ा जाता है। अब Nalanda was a very important vihar in Buddhism, अगर आपको जानकारी होगी तो Nalanda was a very important place जो buddhism के लिए जुड़ी हुई थी। इसके पहले तक्षशिला थी जो हुन लोगों के समय के कंटेम्प्रेरी पीरियड में ही डिक्लाइन होना शुरू हो गया था, जब हुन लोगों ने आक्रमण किया था भारत में। इसी पीरियड के समय पे we find the Takshashila is also getting down sir, है ना। तो ओवरऑल हमको ये देखने को मिला कि buddhism जो है और buddhism की जो कहानी है, वो कहानी के अंतर्गत हमको पता चल रहा है कि जो बौद्ध पूरी की पूरी इंस्टीट्यूशन है वो कमज़ोर हो गई। बुद्ध को काफ़ी सारे लोगों ने कह दिया कि ये तो कोई और नहीं, ये तो विष्णु के ही अवतार है सर। पुरानिक हिंदुइज्म का ग्रोथ हो रहा है इस पीरियड के समय पे, विष्णु, शिव, शक्ति की आराधना चल रही है, टेम्पल्स बनने की शुरुआत हो रही थी, बुद्धा के टीचिंग्स को लोग भूल गए हैं। बुद्ध ने जो पाली लैंग्वेज का उपयोग किया था उसकी जगह संस्कृत लैंग्वेज का उपयोग करना शुरू हो गया है। रिचुअल्स बढ़ गई है, इमेज वर्शिप हो रहे हैं, संप्रदाय टूट गए थे। buddhism का जो संघ हुआ करता था वो संघ के अंदर अलग अलग प्रकार के विचार डेवलप हुए और संघ के अंदर इतना करप्शन आया, इतनी मॉरल क्राइसिस आई, इतने अनवर्दी लोग आए सर, है ना। तो संघ पूरी तरह से कमज़ोर हो गया। इसके कारण we come to know finally Buddhism came to an end by twelfth century. End का मतलब ये नहीं था कि भारत से कंप्लीटली वाइप आउट हो गया था, बट हम लोग एक ज़रूर कह सकते हैं कि buddhism का जितना ग्रोथ होना चाहिए वो नहीं हो पाया, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो ये पूरी कहानी buddhism की थी। This was all the story related to Buddhism. और ये कहानी के तहत तो मुझे आपको यही कन्वे करवाना था कि buddhism के साथ क्या हुआ और बौद्ध दर्शन किस तरह से फाइनली डिक्लाइन में जाता है। अब यहाँ से सबसे लास्ट टॉपिक के ऊपर चले जाते हैं, क्योंकि ये जब क्लास शुरू किया था तो मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि buddhism को अगर आपको समझना है तो आपको उसकी इम्पैक्ट के रूप में देखना है कि buddhism पतन तो हो गया सर, है ना। अभी हमने देखा कि बारहवीं शताब्दी तक उसकी डिक्लाइन तो हो गई सर, है ना। अब उसकी असर क्या रही है, what has been the impact on India, what has been the total impact of Buddhism on India sir, है ना। buddhism ने इंडिया को क्या क्या चीज़ें दी है या बुद्ध ने क्या दिया है सर, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो हम पाँच छह चीज़ों को हम लोग देखने की कोशिश करेंगे सर, है ना। What has been the impact of Buddhism sir, है ना। नेक्स्ट टॉपिक दे देते हैं हम लोग Impact of Buddhism, और चले जाते हैं फाइनली लास्ट टॉपिक के ऊपर, the impact of Buddhism sir, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो यू ट्राई टू अंडरस्टैंड कि इसका क्या इंपॉर्टेंस है, इसके ऊपर चला जाता हूँ। And let us try to see कि बौद्ध दर्शन की असर इनफैक्ट क्या क्या रहती है सर, है ना। अब देखिए, हम buddhism की असर को तीन चार पॉइंट्स के थ्रू आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे सर, है ना। Will try to identify Buddhism and the impact of Buddhism via three four points, है ना। कौन से कौन से पॉइंट्स होंगे सर, है ना। एक तो buddhism ने लोगों को रीजनिंग करना सिखाया सर, है ना। रीजनिंग करने का मतलब क्या है कि बुद्ध ने बताया कि आप कोई भी चीज़ों को स्वीकार मत लो sir. The teachings of Buddha actually called the common man to ask the questions. बोले प्रश्न करते रहो, try to highlight the topics, प्रश्न करते रहो, उनको रीजन करते रहो, जो भी चीज़ है उसको सर, गेटिंग माय पॉइंट। ये जो रीजनिंग की बात है सर, है ना, ये जो रीजनिंग की बात है, ये रीजनिंग का बात बहुत ही मैटर करता है यहाँ पे, क्योंकि इसी के बेसिस के ऊपर से इनफैक्ट पूरे बुद्धा की लेगेसी आज की तारीख में भी चलती है सर। ये टीचिंग्स के अंतर्गत हम लोग लिख सकते हैं कि Buddha never wanted to establish a religion, but when his followers started preaching the teachings of Buddha in a very simple way, हम लोग कह सकते हैं कि he gave a path to a very simple religion which was actually not intended for any kind of complexities or rituals. हम लोग कह सकते हैं कि it was more of a code of conduct. ये कॉमन मैन के लिए एक दिशा दिखाने का काम था सर, और कॉमन मैन को कहा गया कि आप अपने कर्म को फॉलो करिए सर। ये बताया गया बुद्ध के द्वारा कि आप कर्म को फॉलो करिए, तो उस टाइम पे बहुत ही रिवॉल्यूशनरी था सर। बुद्ध का संघ को देखोगे तो संघ was open for all, and because संघ was open for all, सबके लिए खुला था, तो इसका एक फ़ायदा क्या हुआ, what was the advantage out of that, हमको पता चलता है कि इट वॉज इंक्लूसिव। तो buddhism ने लोगों को इंक्लूसिवनेस सिखाई, और इससे हमको पता चलता है कि सोशल इक्वालिटी क्रिएट करने की कोशिश की, क्योंकि buddhism जिस पीरियड में डेवलप हो रहा है, buddhism जिस पीरियड में डेवलप हो रहा है, इस पीरियड के अंदर बहुत सारे क्राइसिस चल रहे थे। उसमें वर्ण प्रथा भी चल रहा था, उसमें वेदों को लेके भी बहुत सारे इश्यूज चल रहे थे। तो बुद्ध ने कहा कि उन सब के अंदर पढ़ेंगे ही नहीं, हम प्रैक्टिकल चलेंगे सर, है ना, हम आपको एक प्रैक्टिकलिटी सिखाएंगे सर, है ना। तो ये जो प्रैक्टिकल है, ये प्रैक्टिकलिटी लोगों को बताई जा रही है सर, और इसके कारण buddhism ज़्यादा पॉपुलर हो पाया। उसकी असर के रूप में आप देखिए तो बहुत पॉपुलर हो पाया सर, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो एक तो पहले टीचिंग्स के अंदर हम लोग ये चार पांच चीज़ें लिख सकते हैं कि भाई buddhism ने हमको बहुत सारी चीज़ें सिखाई है। ये चीज़ें सिखाने के अंतर्गत प्रैक्टिकलिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो buddhism लोगों को बताता है। अब प्रैक्टिकलिटी को मैं फिर से रिवाइज तो नहीं करवा पाऊंगा एज इट इज़ पूरा का पूरा, पर अगर आपको किस्सा गौतमी का किस्सा याद होगा, याद आया? So I had discussed about a lady called as Kisa Gautami. She lost her son and after losing her son she was very sad about her life कि ये क्या हो गया उसके जीवन में, उसके बेटे की मृत्यु हो गई है। और फिर वो बुद्ध के पास जाती है और कहती है कि ये महाराज मेरे बेटे को ज़िंदा कर दो। बुद्ध कहते हैं कि कोई बात नहीं बहन जी, आपके बेटे को ज़िंदा कर देंगे, आप वो राई का दाना लेके आओ। तो वो प्रैक्टिकलिटी था ना, that was the practicality of life, है ना, समझे कि नहीं समझे? तो ये चीज़ हम लोग इसके अंदर से इंक्लूड कर सकते हैं। We can include the aspect of practicality जो बुद्धा बताते हैं अपने जीवन के अंदर सर, ठीक है ना। तो simple religion, way of life, social equality promote की है, इंक्लूसिव बताया है, इरिस्पेक्टिव ऑफ वर्ण, आप कोई भी वर्ण से होंगे तो आप उसके साथ कोई लेना देना नहीं है, आपको बेसिकली कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे और सबके साथ आपको ओपन रास्ता बताएंगे सर, है ना। इनफैक्ट बुद्धा ने अपने टीचिंग्स के थ्रू ये बताया कि हर एक इंसान निर्वाण प्राप्ति कर सकता है। पहले ऐसा था सोसाइटी के अंदर कि निर्वाण मतलब जिसे हम लोग कहते हैं साल्वेशन, या इसी को हिंदी के अंदर मोक्ष प्राप्ति कहते हैं, वो मोक्ष प्राप्ति को लेके कॉमन मैन को बहुत प्रॉब्लम हो रहा था सर, है ना। पर ये सिंप्लीफाइड वे के अंदर बताया। यही टीचिंग्स के अंदर आज की तारीख में देखिए तो अहिंसा का सिद्धांत उतना ही पॉपुलर है जितना तब भी हुआ करता था सर। हम कहते हैं कि अहिंसा परमो धर्म, और फिर आगे की लाइन भी है धर्म हिंसा तथैव च, कि धर्म की रक्षा के लिए अगर आपको हथियार उठाना पड़ता है तो भी उठा दीजिए सर। खैर, पर बुद्ध एक चीज़ के ऊपर फोकस कर रहे थे, वो है अहिंसा का सिद्धांत। बुद्ध ने ये लोगों को बताया कि आप अहिंसा को फॉलो करिए, अहिंसा का रास्ता ही सबसे मजबूत रास्ता है आपके जो भी पॉइंट है, और इसी के थ्रू चलोगे तो ज़्यादा ठीक रहेगा सर। और इन्हीं बेसिस के ऊपर से हम लोग टॉलरेंस को भी लिख सकते हैं कि बुद्ध ने अपने टीचिंग्स के अंदर लोगों को टॉलरेंस भी सिखाया, लोगों को सहनशील बनाया कि आपके विचारक आपके अगेंस्ट में बोल सकते हैं, आपके साथ सहमति नहीं रखने वाले लोग भी होंगे। There will be a class of people who will not be agreeing to the view point, but that's absolutely all right, वो चलेगा, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है सर, ठीक है। तो ये भी इसी का ही एक पॉइंट आपके अंदर से मिल जाएगा सर, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो आपको ये पॉइंट्स पहले तो पता चलने चाहिए कि buddhism की इम्पैक्ट क्या रही है, buddhism की असर क्या रही है सर, ठीक है। ये इम्पैक्ट के अंदर रीजनिंग, टीचिंग की कहानी आपको यहाँ से दिखेगी। इसी के कंटिन्यूएशन में अगर आप समझने की कोशिश करिए इसी के कंटिन्यूएशन में अगर आप समझने की कोशिश करिए तो हम लोग ये कह सकते हैं कि buddhism ने इनफैक्ट भारत के अंदर यहाँ पे आर्किटेक्चर में भी बहुत बड़ा योगदान दिया है सर। अब आर्किटेक्चर में क्यों सर है, तो आपको याद होगा कि आर्किटेक्चर में एक तो चैत्य और विहार बनने शुरू हुए थे बुद्धा को लेके सर, और बुद्ध को बहुत सारे चैत्यज और विहार डोनेट किए गए थे by the kings. By the way chaityas are the prayer hall, वो प्रार्थना सभा होती है, प्रार्थना गृह होते हैं। विहार मतलब एक ऐसी जगह जहाँ पे लोग रहते थे, और बिहार में ये बहुत थे। एक्चुअली बिहार जो है उसी के नाम के ऊपर से बिहार नाम पड़ा है। आज जो हम लोग स्टेट का नाम देख रहे हैं ना कि भाई ये स्टेट का नाम बिहार क्यों है सर, क्योंकि उस टाइम पे buddhism वहाँ पे बहुत फ्लरिश हो रहा था, और वो इतना फ्लरिश हुआ तो over a period of time it was called as Bihar, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो vihar is kind of a place of residence जो मॉन्क्स के लिए बनाई जाती थी सर, है ना, और वो गुफाओं को काट के बनाई जाती थी सर, है ना, बहुत सारी। ये इसी तौर के ऊपर चैत्यस देखोगे, ये प्रेयर हॉल्स हुआ करते थे, ये भी गुफाओं के अंदर बनते थे सर, है ना। तो इन सब का आर्किटेक्चर का डेवलपमेंट होना शुरू हुआ। इसी के अंदर स्तूप आर्किटेक्चर बना, बना कि नहीं बना सर, है ना। और भारत में एक से एक स्तूप आर्किटेक्चर buddhism का ही एक देन है सर। buddhism की इम्पैक्ट आपको आइडल वर्शिप के अंदर भी मिलती है। क्यों? क्योंकि महायान buddhism के बाद जब इमेज वर्शिपिंग का ट्रेंड शुरू हुआ तो ये buddhism ही था भारत में तीन बड़े बड़े इनफैक्ट स्थापत्य की शैली को डेवलप करवाता है। एक गांधार स्कूल को डेवलप किया, एक मथुरा स्कूल को डेवलप किया, और तीसरा अगर आप देखोगे तो अमरावती स्कूल को भी डेवलप करवाता है, राइट सर, है ना। तो यू कैन इमेजिन कि three different schools of architecture imaged, है ना, तीन अलग अलग स्कल्पचर्स की मूर्ति मूर्तियों की कला विकसित करने वाले अलग अलग इनफैक्ट शाखाओं का निर्माण हुआ सर, है ना। तो यू कैन इमेजिन कि how Buddhism is playing its own part, Buddhism किस तरह से अपना पार्ट प्ले कर रहा है over a period of time, जहां बुद्ध को भगवान के रूप में बोला जा रहा है सर, है ना। तो ये जो गॉड का कंसेप्ट आपको दिखेगा, when Buddha is considered as a god, तो it actually played in the art form, वो कला के रूप में आपको बहुत डेवलप करवा रहा है सर, ठीक है। इनफैक्ट इसी का ही कंटिन्यूएशन में अगर आप तीसरा पॉइंट देखोगे तो buddhism जो था वो इंडिया में लर्निंग सेंटर्स डेवलप करवा रहा है सर, है ना। और लर्निंग सेंटर्स के रूप में आप समझने की कोशिश करिए तो हम लोग को पता चल रहा है कि लर्निंग सेंटर्स में buddhism ने पांच महाविहारों का निर्माण कराया, द फाइव महाविहार, है ना। कौन से थे फाइव महाविहार? तो याद रखेगा, एक तो नालंदा था जो गुप्ता डायनेस्टी के समय पे कुमार गुप्त के द्वारा बनता है, हर्षवर्धन और पाल डायनेस्टी उसको रिवाइव करेगी आगे। नालंदा के बाद आपको दिखेगा Vikramshila, you will find a place called as Vikramshila. Vikramshila के साथ साथ आप देखोगे जगडल्ला, जगदल्ला, एक और देखोगे सोमपुरी, सोमपुरी एंड चौथा आप देखोगे तो उदांतपुरी या पांचवा उदांतपुरी सर, है ना, उदांतपुरी। तो you will find five places, पांच ऐसी जगह है जो बुद्धिस्ट लर्निंग सेंटर्स के रूप में उभर के आई। इसी को ही महाविहार कहते हैं, क्योंकि ये रेसिडेंशियल कॉलेजेस हुआ करती थी, ये रेसिडेंशियल यूनिवर्सिटीज़ हुआ करती थी, जहाँ पे पूरी दुनिया भर से लोग पढ़ने के लिए आया करते थे। मतलब आप सोच नहीं सकते नालंदा के बारे में। नालंदा के अंदर एक टाइम के ऊपर दस हज़ार से ज़्यादा विद्यार्थी पढ़ते थे। There were more than ten thousand students. उतना तो हमारे लाइव क्लास में बच्चे नहीं आते सर, है ना, समझे कि नहीं समझे? वो खाली buddhism नालंदा में पढ़ने आते थे। ये पांच अलग अलग शाखाएं हैं, this are five different different places in Bihar and Bengal. उसमें से एक आध अभी बांग्लादेश की तरफ चला गया है। इनफैक्ट uh, ये पांचों के पांचों विहार में से ये जो चार है ना, मतलब टू थ्री फोर एंड फाइव, ये सब की सब पाल डायनेस्टी के द्वारा बनाई जाती है। और नालंदा जो है ये कुमार गुप्त के द्वारा बनाई जाती है, गुप्त डायनेस्टी के द्वारा बनाई जाती है सर, ठीक है। और फिर हर्षवर्धन भी उसको रिवाइव करेगा, हर्षवर्धन उसको रिपेयर करता है और रिकंस्ट्रक्ट करवाता है, थोड़ा डोनेशन देता है सर, ठीक है। सो कहानी क्या है, the story goes on to say कि there are multiple institutions that were created, बहुत सारी संस्थाएं बनती है, ये buddhism का ही then है। इनफैक्ट ये सीरीज ऑफ नेटवर्क में चलती थी। यहाँ महायान सिखाया जाता है, यहाँ वज्रयान सिखाया जाता है, यहाँ हीनयान सिखाया जाता है, सब अलग अलग शाखाएं, अलग अलग फिलोसफी, अलग अलग टीचर्स, गुरु शिष्य की परंपरा बनती है सर, है ना। नालंदा में एक टाइम के ऊपर आप पकड़ के चलो एक लाख से ज़्यादा मैन्यूस्क्रिप्ट हुआ करती थी। मैन्यूस्क्रिप्ट का मतलब है लिटरेचर का डेवलपमेंट सर, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो buddhism ने उस टाइम पे पाली लिटरेचर का विकास करवाया sir, Pali and Sanskrit literature का डेवलपमेंट हुआ सर buddhism के कारण। And this became a very important learning centre, क्योंकि यहाँ बहुत सारे फॉरेनर्स आते थे ये भाषाओं को सीखने के लिए और फिर अपने घर पे लेके जाते थे सर। जैसे ह्यूएन सांग आया होगा, जैसे फाहियान आया है, जैसे इत्सिंग आया है, है ना, वैंग जुआंग जैसे लोग आपको मिल जाएंगे सर, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो there are multiple people who came to India as foreigners, है ना। ये आते थे, ये सेंटर्स में पढ़ते थे, पढ़ के फिर अपने साथ किताबों का पूरा है ना गठिया बांध के लेके जाते थे सर, है ना। तो कितनी सारी चीज़ें हमको मिलती है जो buddhism के साथ, ट्रेडिशंस के साथ जुड़ी है, जो बुद्ध ने लेगेसी के रूप में दिया है। और बुद्ध कहते हैं कि अभी भी आप इसको कंजर्व करिए, इसको बचा के रखिए। इनफैक्ट buddhism का सबसे बेस्ट पार्ट यही हुआ कि इतने सारे फॉरेनर्स यहाँ पे buddhism के साथ जुड़े ना सर, है ना। तो ये आज की तारीख में इंडिया को कल्चरल डिप्लोमेसी के रूप में बहुत हेल्प करता है। जहाँ जहाँ buddhism पॉपुलर है उन सब एरियाज़ में इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में सॉफ्ट पावर का कंसेप्ट हम लोग यूज़ करते हैं सर, है ना। सॉफ्ट पावर का मतलब समझ में आता है कि नहीं आता है आपको? हाँ, what do mean by the word soft power, इसका मतलब क्या होता है? सॉफ्ट पावर का मतलब ये होगा कि आप यहाँ पे पूरी तरह से इनफैक्ट है ना अपनी एक मैं कहूँगा कि कल्चरल चीज़ें छोड़ के जा रहे हो। जैसे आजकल हिंदी फिल्म्स का बहुत योगदान है, योगा का योगदान है, वैसे buddhism का योगदान है। आप देखिए साउथ ईस्ट एशिया में थाईलैंड से लेके आप पकड़ने की कोशिश करोगे तो कंबोडिया है, वियतनाम है, बाकी सारे आपके साउथ ईस्ट एशिया के कंट्रीज़ है, वहाँ पे buddhism बहुत पॉपुलर है। कोरिया, जापान की एग्जाम्पल ले लीजिए, चाइना की एग्जाम्पल ले लीजिए, सेंट्रल एशिया देख लीजिए सर, है ना। तो जहाँ जहाँ buddhism पॉपुलर है वहाँ पे हमको ये सॉफ्ट पावर का उपयोग का फ़ायदा मिलता है सर, और वो बुद्धा की ही लेगेसी है, क्योंकि बुद्ध रहे कि ना रहे। श्रीलंका देख लीजिए सर, है ना, Sri Lanka is complete Buddhist nation. Sri Lanka hundred percent Buddhism के अंदर कन्वर्ट हो गया वो नेशन है, क्योंकि अशोक ने अपने बेटे बेटी को भेजा था। तो ऐसे बहुत से आपको जटिल या मैं कहूँगा कि इम्पैक्ट दिखेगी जो buddhism को आज की तारीख में भी रेलेवेंट बनाता है सर, है ना। तो बुद्ध भले ना रहे हो, बुद्ध भले ना रहे हो, पर बुद्ध के विचार अभी भी जिंदा है, याद रखिएगा। In spite of Buddha is not there, the teachings of Buddha still with us. And Buddha हमको एक दिशा दिखाते हैं, बुद्धा हमको एक रास्ता बता रहे हैं। बुद्ध इमॉर्टल हो गए हैं, वो अमर हो चुके हैं सर, है ना। उनके विचार, उनके समय से एक आगे चलने वाली जो पूरी की पूरी सोच थी, वो समाज के अंदर जब जब दिक्कतें, प्रॉब्लम, इश्यूज क्रिएट होते हैं तो उसको एक नई दिशा दिखाने के लिए हमेशा आतुर रहते हैं सर। ये थी कहानी buddhism की। Buddhism के अंदर होता यह है कि by the third fourth century, by the third fourth century Bharat के अंदर यहाँ पे हमको पता चलेगा कि पुराणिक हिंदुइज्म का डेवलपमेंट होगा, जहाँ पुराण आधारित परंपराओं के रूप में हमको पता चलता है कि विष्णु की वैष्णविज्म का डेवलपमेंट होने की शुरुआत होगी सर। हम लोग कल के क्लास के अंदर पढ़ने की कोशिश करेंगे। Will find the Shaivism is getting develop. इसी पीरियड के अंतर्गत क्या हो रहा है, शैविज्म का विकास हो रहा है। We find the Shaktism is getting develop. Shaktism का मतलब क्या है कि बेसिकली माताजी की भक्ति की आराधना हो रही है सर। तो इन सब पीसेस के कारण buddhism फिर ज़्यादा नहीं डेवलप हो पाया और उसको कंपटीशन भी था, उसको चैलेंज भी था सर, है ना। But we see that Buddhism is still relevant for us. Next class में हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ से ही एंशिएंट इंडिया के अंतर्गत कि पुरानिक हिंदुइज्म का ग्रोथ कैसे हुआ, किस तरह से विष्णु शिव शक्ति की आराधना की जाती है। विष्णु शिव शक्ति की आराधना के बेसिस के ऊपर यहाँ से अलग अलग संप्रदाय बनेंगे और फिर भक्ति की शुरुआत होगी। खैर भक्ति ये किताब में नहीं है, भक्ति स्टैंडर्ड ट्वेल्थ की जो पार्ट टू है, themes in Indian history part two, उसके अंदर है। तो भक्ति मैं उसके ऊपर कराऊंगा, I not take the bhakti movement as of now. कल हम लोग पुरानिक ट्रेडिशंस देखेंगे या मोस्ट प्रोबेबली बुद्ध के रिलेटेड प्रीवियस क्वेश्चन देखेंगे। प्रीवियस क्वेश्चंस के अंदर से हर बार क्वेश्चन बन जाता है sir. Every time they will ask you question, either of the questions can be asked from Buddhism as well, so be prepared for that. आप उसके लिए थोड़ी प्रिपेयर रहिएगा एंड uh, आशा करता हूँ कि आपको ये सेशन अच्छा लगा सर, ठीक है। तो कल हम लोग इसके ऊपर आ जाएंगे, पुराने हिंदुइज्म के ऊपर आएंगे और मोस्ट प्रोबेबली ये चैप्टर का आखिर का सेशन होगा, क्योंकि यहाँ से ही फिर हिंदुइज्म का फिर से रिवाइवल होता है। गुप्ता पीरियड तक आते आते we find temple building will take place, मंदिरों का निर्माण होना शुरू हो जाएगा और टेम्पल बिल्डिंग के तहत फिर Nagara, Dravid and Vesara style of temples का बनने की डेवलपमेंट होगा सर, है ना। तो नगर द्रविड़ के बारे में तो हमने बाद में डिस्कस करेंगे, विल बी डिस्कसिंग कि इसका क्या रेलेवेंस है, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, अभी नहीं जा रहा हूँ सर, है ना। पर इतना रखते हैं आज के क्लास के अंदर। Let us keep this class up till now and we have almost covered Buddhism inside out. ये डिक्लाइन का और इम्पैक्ट का पार्ट आपके किताब में नहीं दिया है सर, ठीक है। This is not given in any books और इतना इलोबरेटरी आपको कहीं पे मिलेगा भी नहीं सर, है ना। बॉल बाय बॉल कमेंट्री या खाली एक शब्द पढ़ने से इनफैक्ट है ना, उसके ऊपर एनालिसिस करने की कोशिश करिए, उसका पूरे कंसेप्ट को देखिए, उसके नेचर को देखिए सर, है ना, समझे कि नहीं समझे। तो this is not given in the book, ये किताब में नहीं दिया, NCERT में नहीं दिया है, रेफरेंस बुक में रामशरण शर्मा में दिया है या और ही ऑथर्स की किताब में दिया है। But it is my duty as a teacher कि मैं आपको ये एक्सप्लेन करूँ सर, है ना, क्योंकि मेरा इंटेंशन ये नहीं है कि आप खाली और खाली NCERT को पढ़े। NCERT का तो टाइटल दिया है, बाय द वे अब तक तो NCERT हो जानी चाहिए, पूरी किताब हो जानी चाहिए, मैं अभी वही चैप्टर के अंदर अटका पड़ा हूँ, समझे कि नहीं समझे। और ये तो फाउंडेशन यहाँ पे करवा रहा हूँ सर। आप मेरे कॉम्प्रिहेंसिव कोर्सेज को अटेंड करिएगा अनअकैडमी प्लस के ऊपर, मैं आपको गलत नहीं कहूँगा, क्योंकि ये कोर्सेज में इसी बात को और इलोबरेट किया है, स्तूप आर्किटेक्चर के ऊपर और एक घंटा पढ़ाया हुआ है और वहाँ से क्वेश्चंस बने हुए हैं। ऐसा नहीं कि यहाँ पे उल्टा पढ़ा रहा हूँ वहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा है, वहाँ पे एक्स्ट्रा है ज़रूर, एग्जाम सेंट्रिक ही है, पर यहाँ आपका फाउंडेशन तो हो जाएगा, उतना तो मैंने करवाया है, ठीक है। So let us conclude the session today. आज सेशन को कंक्लूड करते हैं, होपफुली आपको ठीक रहा होगा, अच्छा लगा है तो ज़रूर से लाइक बोल दीजिएगा सर, है ना, कमेंट सेक्शन के अंदर, और लाइक मार के थोड़ा बहुत बच्चों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा कि भाई मास्टर आज किताब के बाहर जा रहा है सर, है ना, और आगे क्लासेस में किताब के बाहर जाता रहूँगा सर, ठीक है। जुड़िए हमारे साथ इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग रिवॉल्यूशन में, वन टू वन डिस्कशन और लर्निंग को आप एंजॉय करेंगे बाय रेजिंग योर हैंड, है ना। तो मैंने आपको पहले भी बताया कि we have got some finest feature called as raise your hand, जहाँ पे आप हमारे साथ सीधा सीधा संवाद कर सकते हो और मैं आपके साथ संवाद कर सकता हूँ, जस्ट लाइक हमारे बीच में ऑडियो टेलीफोनिक डिस्कशंस हो जाते हैं सर, है ना। तो it's a very great feature I would say, and ये प्लस सब्सक्राइबर के लिए अवेलेबल है। ज़रूर से हमारे साथ जुड़िए। Subscription लेते समय ये कोड को ज़रूर से यूज़ करिएगा, PNLIVE। अगर आप नहीं ले रहे हो तो किसी और को भी अगर Subscription लेना है तो उनको बोलिएगा कि ये मास्टर का कोड है PNLIVE, इसको ज़रूर से यूज़ करिए। Get ten percent off on the fees and most welcome है हमारे प्लस कोर्सेज के ऊपर। Like, share and subscribe to this platform. I will see you in the next session. Till then keep studying, all the best, God bless you and Jai Hind.